Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
साथियों, स्वागत करता हूं सबका इस YouTube channel पर जिसका नाम है study with PN Lodha. मित्रों, जैसा कि सभी को पता है, रीट शिक्षक भर्ती में राजस्थान के कई नए सारे टॉपिक जुड़े हैं। तो उस राजस्थान जीके के टॉपिकों को मैं कवर कर रहा हूं एक एक वीडियो बना। तो मित्रों, मैं एक एक टॉपिक को अच्छी तरह से कवर करने की पूरी कोशिश कर रहा हूं कि आपको rbse की बुक्स नहीं पढ़नी पड़े, और आप बुक्स लाओगे तो बहुत सारा खर्च भी आपके पैसे होंगे साथियों। rbse NCERT लगभग 1,500-2,000 रुपये की बुक्स आएगी अगर सारी बुक्स लाओ तो आप। तो इसलिए मैं सभी बुक्स तो मेरे पास है, मैं आपको PDF भी प्रोवाइड करवा दूंगा Telegram channel study with PN Lodha पर। आज 8-10 PDF में डालने वाला हूं, तो मेरे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन जरूर कर लेना है साथियों। लगभग 8,500 से 9,000 लोग उससे जुड़ चुके हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है मित्रों, लोक देवताओं से संबंधित। जैसा कि लोक देवता का जो टॉपिक है वो आपके सेकंड लेवल में भी जुड़ा है और आपके फर्स्ट लेवल में भी जुड़ा है साथियों। तो प्रश्न है, जाहिर पीर कहकर पूजने से सर्पदंश का विष प्रभावहीन हो जाता है तथा जिन्हें हिंदी नागराज तो मुस्लिम तथा जिन्हें हिंदी सॉरी क्या हिंदू लिखा था, तथा जिन्हें हिंदू नागराज तो मुस्लिम गोगा पीर के रूप में इनकी पूजा करते हैं। उपयुक्त कथन किस लोक देवता के संबंध में है? पाबू जी के संबंध में, हड़बू जी के संबंध में, गोगा जी के संबंध में और रामदेव जी के संबंध में। तो साथियों, ये उपयुक्त जो कथन है ये किसके संबंध में सत्य है? तो साथियों, हिंदू तो नागराज और मुस्लिम गोगा पीर, तो गोगा पीर मतलब गोगा जी को ही कहा जाता होगा। इस प्रकार से साथियों यहाँ पर विकल्प नंबर आपका प्रथम प्रश्न में सही रहेगा, गोगा जी। मित्रों, गोगा जी की अगर बात करें तो गोगा जी पंच पीरों में भी शामिल है साथियों। तो साथियों, इनके जो पिताजी का नाम है वो है, इनके पिताजी का नाम जेवर और माताजी का नाम है बाछल। क्या था साथियों? बाछल नाम था। तो साथियों यहाँ पर आपका विकल्प नंबर 3 सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 2 देखते हैं साथियों, जो कि लोक देवताओं से ही संबंधित है। तेजाजी की मृत्यु कब हुई थी? भाद्रपद शुक्ल दशमी को, भाद्रपद शुक्ल सप्तमी को, माघ शुक्ल चतुर्दशी को और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों राइट आंसर बताना है कि तेजाजी की मृत्यु कब हुई थी। प्रश्न संख्या 2 में राइट आंसर बताइए साथियों। देखिए, अगर हम बात करें इनकी मृत्यु का, तो तेजाजी की साथियों मृत्यु भाद्रपद शुक्ल दशमी को हुई थी। कब हुई थी? भाद्रपद शुक्ल दशमी को साथियों इनकी मृत्यु हुई थी। देखिए, तेजाजी के बारे में आपको थोड़ी सी मैं जानकारी बता दूं साथियों कि क्वेश्चन तो मैं यहाँ पर 20 ही लेकर आया हूँ, लेकिन हम कम से कम आप 60 क्वेश्चन सही याद करके जाओगे यहाँ से।
तो देखिए तेजाजी का जो जन्म है स्थान है वो है खड़नाल नागौर। ये इनका जन्म स्थान है साथियों, खड़नाल नागौर डिस्ट्रिक्ट में एक जगह पड़ती है खड़नाल, वहां पर इनका जन्म स्थान है। साथियों इनके पिताजी का नाम है ताहड़ जी। क्या नाम है? ताहड़ जी। और माताजी का नाम है राम कुंवरी बाई। 1073 ईस्वी में इनका जन्म हुआ था साथियों, 1073 ईस्वी में। साथियों ये जब अपनी पत्नी को इनकी पत्नी का नाम था पेमल दे। क्या था साथियों? पेमल। तो पेमल को लेने ये अपने ससुराल पनेर गए हुए थे। अब वहाँ पर उस दिन लाचा गुजरी की जो गायें हैं वो मेर समाज के लोग चुरा कर ले गए थे। तो उसकी रक्षार्थ ही इन्होंने वो गाय छुड़ाने गए, तो वहाँ पर इनको एक सुरसुरा नामक स्थान पर इन्हें एक सर्प मिला। तो साथियों वहीं पर तेजाजी को सर्प ने डसा था, तो इसी कारण इनकी मृत्यु हुई थी साथियों। तो यहाँ पर आपका प्रथम विकल्प है, ये नॉर्मल जानकारी थी। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 3 देखेंगे आपके। तो साथियों नेक्स्ट प्रश्न नंबर 3 देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, लक्ष्मण के अवतार एवं ऊँटों के देवता के रूप में किसकी पूजा की जाती है? साथियों विकल्प है गोगा जी की, तेजा जी की, पाबू जी की, मल्लीनाथ जी की। तो साथियों लक्ष्मण के अवतार और ऊँटों के देवता थे पाबू जी। कौन थे साथियों? पाबू जी। इनके जन्म की बात करें तो इनका जन्म धांधल जी राठौड़ के यहाँ साथियों 1239 ईस्वी में हुआ था साथियों। यहाँ पर आपका जो तीसरा विकल्प है वो ही सही रहेगा। साथियों जो ऊँट होते हैं, ऊँटों के स्वस्थ होने के लिए भी भोपे द्वारा और भोपियों द्वारा पाबू जी की फड़ गाई जाती है। साथियों इनको ग्रामीण लोग लक्ष्मण जी का अवतार भी मानते हैं, इसलिए यहाँ विकल्प नंबर 3 सही है आपका प्रश्न 3 में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर 4 आते हैं चौथे क्वेश्चन पे। साथियों प्रश्न नंबर 4 देखते हैं, बगड़ावतों से संबद्ध काव्य बगड़ावत के गायन द्वारा किनका यशोगान किया जाता है? मल्लीनाथ जी का, रामदेव जी का, हरबू जी का और देवनारायण जी का। तो साथियों प्रश्न संख्या 4 में राइट आंसर बताइए कि एक बगड़ावतों से संबद्ध काव्य है बगड़ावत के गायन द्वारा किनका यशोगान किया जाता है? तो मित्रों प्रश्न संख्या 4 में सही आंसर बताना है आपको। तो साथियों देवनारायण जी का यशोगान किया जाता है, जिनको देव जी के फड़ भी कहते हैं। क्या कहते हैं? देव जी के फड़ भी कहते हैं। और जो गुर्जर समाज के जो लोग हैं वो देवनारायण जी के बहुत बड़े भक्त होते हैं साथियों। विकल्प नंबर 4 सही रहेगा। देवनारायण जी की अगर हम बात करें तो इनका जन्म साथियों 1243 में हुआ था। कब हुआ था? 1243 में। इनके साथियों, इनके जो 23 भाई थे और इनके जो पिताजी थे, तो लगभग इनके बीच भिनाई के जो शासक थे उनके बीच युद्ध हुआ था, जिसमें इनके 23 भाई और इनके पिताजी की मृत्यु हो गई थी। तो साथियों इनकी जो माँ थी सेड़ू, इन्हें अपने पीहर मालवा लेकर चली गई थी। तो इनको बचाने के लिए बाद में फिर इन्होंने अनेक महान कार्य किए थे साथियों इनके जीवन में, इसलिए ये लोक देवता के रूप में प्रसिद्ध हुए। चौथा विकल्प आपका सही रहेगा आप यहाँ पर प्रश्न 4 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 5, मल्लीनाथ जी का जन्म कब हुआ था? 1239 ईस्वी में, 1243 ईस्वी में, 1389 ईस्वी में और 1358 ईस्वी में। तो साथियों मल्लीनाथ जी का जन्म हुआ था सन 1358 ईस्वी में। कब हुआ था? 1358 ईस्वी में इनका जन्म हुआ था साथियों। विकल्प नंबर 4 सही रहेगा प्रश्न 5 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 6, रामदेव जी के प्रतीक चिन्ह पगलिए इनके चबूतरे पर स्थापित किए जाते हैं जिस स्थान को कहा जाता है? थान, स्थान, चौतरा और रामदेवरा। तो क्या कहेंगे साथियों? तो मित्रों जो रामदेव जी के जो प्रतीक चिन्ह है पगलिए इनके चबूतरे पर स्थापित किए जाते हैं उस स्थान को कहा जाता है थान। क्या कहा जाता है साथियों? थान कहा जाता है। ये तंवर वंशीय थे साथियों रामदेव जी। और इनके अगर हम बात करें रामदेव जी की, तो इन्होंने एक राक्षस उस टाइम पे लोग कहा करते थे या क्रूर व्यक्ति भी आप कह सकते हो, जिसका नाम था भैरव। भैरव को मार कर के साथियों इन्होंने वहाँ की जो जनता है उनको एक तरह से यूँ मान लीजिए कि सभी लोग खुश हो गए थे, क्योंकि उस टाइम पे जैसे वर्तमान में कुछ समय पहले डाकू हुआ करते थे, उसी टाइम पे ये क्रूर व्यक्ति था या राक्षस भी लोग इसको कहते थे साथियों। इन्होंने 1458 में साथियों जीवित ही समाधि ली थी, जीवित ही इन्होंने समाधि ली थी मित्रों। इन्होंने एक गांव को भी बसाया था जिसका नाम था रुणेचा। क्या नाम था साथियों? रुणेचा। इनके द्वारा बसाया हुआ गांव के नाम है मित्रों। तो यहाँ पर आपका जो प्रश्न 6 में प्रथम विकल्प है वो सही है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर 7 की ओर बढ़ते हैं साथियों। लेकिन रामदेव जी के बारे में एक बात और बता दूं कि रामदेव जी को रामसा पीर भी कहते हैं साथियों, और हिंदू इन्हें श्री कृष्ण का अवतार मानते हैं। मित्रों इन्होंने एक पंथ की भी स्थापना की थी जिसका नाम था कामड़िया पंथ। ये पंथ का नाम है जिसकी रामदेव जी ने स्थापना की थी। तो देखिए प्रश्न नंबर 6 में प्रथम विकल्प सही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 7, संत पीपा जी कहाँ के शासक थे? कहाँ के था ये ना, कहाँ के शासक थे? मेवाड़ के, मारवाड़ के, गागरोन के और ढूंढाड़ के। तो साथियों प्रश्न नंबर 7 का राइट आंसर बताइए।
देखिए, संत पीपाजी गागरोन के शासक थे। गागरोन जो कि झालावाड़ जिले में पड़ता है, मेरा होम डिस्ट्रिक्ट जिसको जो है साथियों, तो ये संत पीपाजी वहीं के शासक थे। खींची राजपूत थे। क्या थे? खींची राजपूत। विकल्प नंबर 3 सही है साथियों प्रश्न 7 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 8, विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? जसनाथ जी, जाम्बो जी, हरबू जी और मेहा जी मांग लिया। तो साथियों विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक या विश्नोई संप्रदाय का जो निर्माण किया गया था वो जाम्बोजी के द्वारा किया गया था मित्रों। किसके द्वारा किया गया था? जाम्बोजी के द्वारा। विकल्प नंबर 2 आपका यहाँ पर सही है। जाम्बोजी की अगर हम बात करें साथियों तो जाम्बोजी का जन्म 1451 में भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को पीपासर नागौर के पवार वंशीय राजपूत के यहाँ पर हुआ था साथियों। तो दूसरा विकल्प सही है प्रश्न संख्या 8 में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर 9 देखते हैं। मीराबाई का जन्म किसके जन्म नहीं, सॉरी, मीराबाई का विवाह लिखा था मैंने ना, मीराबाई का विवाह है, शादी की बात करना या मैरिज जिसको अपन बोलते हैं। तो मीराबाई का विवाह किसके साथ हुआ? रतन सिंह के, भोजराज के, दादू दयाल के और संत हरिदास के। तो साथियों मीराबाई का जो विवाह है, मीराबाई का जो विवाह है वो भोजराज के साथ हुआ था और रतन सिंह इनके पिताजी का नाम था साथियों। यहाँ पर आपका दूसरा विकल्प है प्रश्न संख्या 9 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 10 है, रामचरण का मूल नाम क्या था? रामकिशन, मावजी, लालदास और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों रामचरण का मूल नाम बताइए प्रश्न नंबर 10 में। मित्रों रामचरण जी का मूल नाम था रामकिशन जी। विकल्प नंबर 1 सही रहेगा। साथियों रामचरण जी जो थे वो पहले रामकिशन के ही नाम से जाने जाते थे, लेकिन इन्होंने एक महाराज है कृपाराम जी, इन्होंने दीक्षा इनसे प्राप्त की और ये रामचरण जी जो वर्तमान में इनका नाम है, इनको ये रामकिशन जी से परिवर्तित होकर रामचरण जी बन गए साथियों। तो यहाँ प्रथम विकल्प सही रहेगा प्रश्न संख्या 10 में। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं मित्रों प्रश्न नंबर 11 की तरफ। तो आपके 11वां क्वेश्चन है मित्रों। 11वें क्वेश्चन में लोक देवताओं से संबंधित प्रश्न नहीं है, दुर्गों से संबंधित क्वेश्चन आ चुके हैं। निम्न में से किस दुर्ग को यूनेस्को द्वारा जून 2013 में वर्ल्ड हेरिटेज साइट सूची में शामिल नहीं किया गया? आमेर महल, कुंभलगढ़, जैसलमेर और मांडलगढ़। तो साथियों देखिए राजस्थान के 6 प्रमुख दुर्ग थे जिनको यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट सूची में शामिल किया गया था, जिसमें आपके आमेर भी था साथियों, आपके कुंभलगढ़ भी था, आपके जैसलमेर भी था, इसके अलावा आपके गागरोन भी था साथियों, आपके रणथंभौर भी था और आपके चित्तौड़गढ़ भी था। ये 6 दुर्ग थे, लेकिन मांडलगढ़ इसमें शामिल नहीं था, इसलिए यहाँ पर चौथा विकल्प सही है प्रश्न 11 में।
नेक्स्ट 12वां क्वेश्चन, चित्तौड़ के किले में इतिहास के कितने प्रसिद्ध साके हुए हैं? विकल्प है 1, 2, 3 और 4। तो बताइए राइट आंसर प्रश्न 12 में चित्तौड़गढ़ के कितने, चित्तौड़गढ़ का जो किला है उसमें इतिहास के कितने प्रसिद्ध साके हुए हैं साथियों? तो देखिए चित्तौड़गढ़ के किले में 3 प्रसिद्ध साके हुए हैं। कितने हुए हैं? 3 हुए हैं। एक साका 1303 में हुआ था साथियों, दूसरा साका 1534 में हुआ था और तीसरा साका 1567 में हुआ था। ये सन भी आपको याद रखने हैं मित्रों। तो यहाँ विकल्प नंबर 3 सही है प्रश्न 12 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 13, अबुल फजल ने किस दुर्ग के बारे में कहा था कि यह दुर्ग बख्तरबंद है, बाकी सब दुर्ग नंगे हैं? कटारगढ़, कुंभलगढ़, रणथंभौर और तारागढ़ का किला बूंदी। तो साथियों ऐसा जो कथन कहा गया था अबुल फजल के द्वारा, ये कहा गया था रणथंभौर दुर्ग सवाई माधोपुर के बारे में मित्रों। रणथंभौर सवाई माधोपुर जो दुर्ग है इसका निर्माण 8वीं शताब्दी में अजमेर के चौहान शासकों द्वारा करवाया गया था, तो ये भी आपको याद होना चाहिए था। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 14, तो 14वां क्वेश्चन है, किस दुर्ग को गढ़ बीटली तथा अजमेरू के नाम से भी जाना जाता है? नाहरगढ़ का किला जयपुर, तारागढ़ का किला अजमेर, तारागढ़ का किला बूंदी और सिवाना दुर्ग बाड़मेर। प्रश्न नंबर 14 का राइट आंसर बताइए साथियों, किसको गढ़ बीटली और अजमेरू के नाम से भी जाना जाएगा? तो मित्रों गढ़ बीटली और अजमेरू के नाम से जाना जाता है तारागढ़ का किला अजमेर। एक और तारागढ़ का किला है साथियों, बूंदी में स्थित है, वो नहीं है यहाँ पर। यहाँ पर उस तारागढ़ के किले की बात की जा रही है जो अजमेर में स्थित है, इसको ही गढ़ बीटली और अजमेरू के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 15 देखेंगे, आपके 15वां क्वेश्चन है साथियों, चंबल और बामनी नदियों के संगम पर स्थित कौन सा किला है जो तीन ओर से पानी से घिरा हुआ है एवं जल दुर्ग की श्रेणी में आता है? भैंसरोडगढ़ का किला, गागरोन का किला, लालगढ़ दुर्ग और चूरू का किला। तो चूरू और लालगढ़ ये तो जल दुर्ग में होते ही नहीं है। अब देखिए एक तो गागरोन है और एक भैंसरोडगढ़ है। तो मित्रों जो गागरोन का किला है ये तो काली सिंध और आहू नदी के संगम पर स्थित है, जबकि चंबल और बामनी पर तो भैंसरोडगढ़ का किला है जो चित्तौड़गढ़ में स्थित है। यह जल दुर्ग की श्रेणी में भी आता है। विकल्प नंबर 1 सही है साथियों प्रश्न संख्या 15 में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर 16 देखते हैं। आपके 16वां क्वेश्चन है मित्रों, असुमेलित है गागरोन का किला जल दुर्ग झालावाड़, जालोर का किला मेसा का पठार, जैसलमेर का किला त्रिकूट पहाड़ी और सभी। तो साथियों देखिए गागरोन का किला जलदुर्ग झालावाड़ बिल्कुल सही है, जैसलमेर का किला त्रिकूट पहाड़ी पर स्थित है, लेकिन जालोर का किला है वो मेसा के पठार पर स्थित नहीं है साथियों, मेसा के पठार पर ये स्थित बिल्कुल भी नहीं है।
इसलिए यहाँ पर आपका जो दूसरा विकल्प है वो सही रहेगा क्योंकि ये असुमेलित है मित्रों। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 17 देखते हैं। जयगढ़ दुर्ग के बारे में असत्य कथन है। तो साथियों जयगढ़ दुर्ग के बारे में असत्य कथन आपको बताना है। प्रश्न 17 में देखिए, यह आमेर में स्थित है। इसमें तोप ढालने का विशाल कारखाना था। इसमें एशिया की सबसे बड़ी तोप जयबाण रखी हुई है और यह सुकड़ी नदी के किनारे स्थित है। तो मित्रों देखिए, जयगढ़ दुर्ग के बारे में असत्य कथन है। देखो आमेर में स्थित है, बिल्कुल जयपुर, तोप डालने का भी कारखाना है, इसमें एशिया की सबसे बड़ी तोप जयबाण भी रखी हुई है, लेकिन ये सुकड़ी नदी के किनारे स्थित नहीं है। तो इसलिए आपका चौथा विकल्प सही है प्रश्न 17 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 18 देखते हैं। एकलिंग जी का मंदिर कहाँ स्थित है? बाड़मेर, उदयपुर, आमेर और देलवाड़ा। तो साथियों एकलिंग जी का अगर मंदिर की बात करें तो यह आपके उदयपुर जिले में स्थित है। कहाँ पर स्थित है साथियों? उदयपुर जिले में ये स्थित है। विकल्प नंबर 2 सही रहेगा आपका प्रश्न 18 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 19 देखेंगे साथियों। प्रश्न नंबर 19 आपके आता है, तो चलिए प्रश्न 19 की ओर बढ़ते हैं। ये देखिए 19वां क्वेश्चन, नथमल की हवेली, पटवों की हवेली, सालिम सिंह की हवेली स्थित है जयपुर में, जैसलमेर में, बीकानेर में और शेखावटी में। तो साथियों उपरोक्त जो हवेलियां हैं ये राजस्थान के जैसलमेर जिले में स्थित है। विकल्प नंबर 2 सही है प्रश्न 19 में। और आज का अंतिम और 20वां क्वेश्चन देखेंगे साथियों, लेकिन वीडियो अच्छा लगे तो यार छोटा सा लाइक कर देना, मतलब लाइक तो लाइक होता है, छोटा हो या बड़ा हो। अंतिम क्वेश्चन 20वां क्वेश्चन, राज्य की सबसे कलात्मक बावड़ी किसे कहा जाता है? रानी जी की बावड़ी, नौलखा बावड़ी, त्रिमुखी बावड़ी और चांद बावड़ी। तो साथियों राज्य की सबसे कलात्मक अगर बावड़ी की बात करें तो मित्रों अगर बात करें सबसे कलात्मक बावड़ी की तो चांद बावड़ी को सबसे कलात्मक बावड़ी कहा जाता है। देखिए यह आभानेरी दौसा में स्थित है। कहाँ पर स्थित है साथियों? ये आभानेरी दौसा में ये स्थित है। विकल्प नंबर 4 सही रहेगा आपका प्रश्न संख्या 20 में। तो आपके ये 20 क्वेश्चन हो चुके हैं जीके के। कोशिश करता हूँ मेहनत करके कि आपके लिए जीके की भी टेस्ट सीरीज लाऊं जो rbse और एनसीईआरटी की बुक्स पर आधारित हो साथियों। तो बिल्कुल उसी बुक्स पर आधारित आपको प्रश्न यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद सभी लोगों का कहना चाहूँगा वीडियो को पूरा देखने के लिए। साथियों पीडीएफ हेतु मेरा टेलीग्राम चैनल एक बार अवश्य ज्वाइन करें जिसका नाम है स्टडी विद PN Lodha. बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों।